बिग बॉस के घर में तीना दता की एक बार फिर हुई री एंट्री एंट्री होते ही शालीन भानोड के चुटे पसी ने जम कर बरसी शालीन भानोड और शुम्भुल तौकिर खापे तो चलिए आपको भी बताते हैं कि क्या कुछ कहा है तीना दता ने और तीना की आखिर घर में बार फिर क्यूं हुई है बिग बॉस के घर में एंट्री तो इस वीडियो को प्रेंड तक जरूर देखना और वीडियो को जादा से जादा लाइक जरूर कीजिए दोस्तो बिग बॉस के घर में एलिमिनेशन राउंड के तहट आपको पता होगा कि किस तरीके से शालीन भानोट को चैलेंज दिया गया था या तो सुंभूल या तो टीना दता लेकिन इस बार सुंभूल तोकिर खां को भर भर के वोट मिले जिसके बाद तीना दता को घर से बाहर कर दिया गया था अब ये बिग बॉस की कैसी चाल है जिसको लेके फैंस भी ये सवाल उठा रहे हैं कि एक बार घर से बाहर निकालने के बाद तीना को क्यूं फिर घर में एक बार और एंटरी मिल गई है हलाकि तीना दत्ता का पारा चड़ गया और घर में जैसे ही उन्होंने देखा शालीन भानोड ने निकलते ही किस तरीके से अपना पलड़ा जार लिया है तीना दत्ता से और वो तीना दत्ता को लेके किस तरीके से बाते करते हुए नजर आये श्रीजिता और सौंदर से इसके बाद एक बार जब फिर घर में एंट्री हुई तीना दत्ता की वो जम कर बड़सी और सुम्बूल तो किर खांपे भी निशाना साथते हुई नजर आई खर आपको क्या लगता है क्या तीना दत्ता की ये री एंट्री सही है या आप समझते हूँ कि इस तरीके की री एंट्री नहीं करानी चाहिए थी तीना दत्ता अब वैंप बन चुकी है शो में तीना दत्ता कोई बहुत ज़्यादा कॉंटेंट भी नहीं दे रही है तो उन्ह एक शो से बाहर कर देना चाहिए मैं जानना चाहूंगा इस पूरे कंट्रवर्सी पे आप क्या चाहते हो तो बताईए आपका उपिनियन नीचे कमेंट बॉक्स में और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगाए तो वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई